हाय फ्रेंड, इस वीडियो में जानेंगे ऑप्शन चेन सीक्रेट्स के बारे में, जिसकी मदद से bank nifty इंडेक्स का प्राइस जैसे इस लेवल को ब्रेक किया है, हमें यहाँ पे सिग्नल मिल गया था कि हम लोग का जो ये मूव है ये सस्टेन करेगा। और यहाँ पे अगर आप लोग देखें जो यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल है, जैसे ये ग्रीन कैंडल क्लोज होती है तुरंत हमें यहाँ पे सिग्नल मिल गया था कि यहाँ पे हम लोगों का मार्केट रिवर्स हो सकता है या यहाँ पे रुक सकता है। तो हम यहाँ पे आज अपना प्रॉफिट बुक कर लिए हैं। और अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे डे हाई को हम लोगों के इंडेक्स का प्राइस ब्रेक किया है और यहाँ पे फाइनली ऊपर क्लोज किया था, लेकिन हमें यहाँ पे डेटा पॉइंट से ये भी पता चल गया था कि जो यह ब्रेकआउट है या फेल है और हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड में एंट्री नहीं किए हैं। यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इस वीडियो में हम आप लोगों को पूरी जानकारी दें कि इस स्ट्रेटजी को कब अप्लाई करना है, कैसे यूज करना है, क्या-क्या डेटा पॉइंट हम लोगों को देखना पड़ेगा, सारी जानकारी आप लोगों को मिलेगी। अगर हम ऑप्शन चेन के डेटा पॉइंट की बात करें तो ऑप्शन चेन में हम लोगों को केवल चार डेटा पॉइंट मिलते हैं एनालिसिस के लिए। पहला open interest होता है और सेकंड हम लोगों का आता है वॉल्यूम, और फिर हम लोग का थर्ड जो होता है प्राइस होता है ऑप्शन का प्रीमियम, और फिर जो हम लोग का चौथा होता है आईवी होता है। तो अगर हम लोग बात करें थर्सडे के दिन, एक्सपायरी दिन, तो हम लोग का आईवी नहीं होता है, तो हमें आईवी के डेटा यहाँ पे कट हो जाएगा पहले ही। फिर बात आती है हम लोग की open interest, वॉल्यूम और प्राइस की। तो अगर आप लोग एक्सपायरी वाले दिन देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पोजीशन क्रिएट होती है और क्लोज होती है। तो अगर आप लोग ऑप्शन चेन के वॉल्यूम के डेटा को अगर कंसीडर करते हैं थर्सडे के दिन, तो आप लोगों को रिलायबल सिग्नल नहीं मिल पाएगा जिससे आप लोग डिसीजन ले पाएँ कि आप लोगों का जो एंट्री है या एग्जिट है वो सही है या गलत है। फिर अगर हम बात करें open interest की, तो open interest की डेटा में भी काफ़ी तेज़ी से बदलाव होता है और open interest का डेटा थ्री मिनट डिले आता है, तो इसे हम लोग एंट्री के लिए परफेक्ट नहीं मान सकते हैं। हम जनरली open interest का इस्तेमाल केवल एग्जिट के लिए करते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को जो एक्सपायरी वाले दिन केवल बचता है ऑप्शन का प्रीमियम। तो इस वीडियो में हम जानेंगे ऑप्शन के प्रीमियम से कैसे पता लगा पाएंगे कि यहाँ पे हम लोग करेक्ट एंट्री है और यहाँ पे हम लोगों का करेक्ट एग्जिट है और यहाँ पे हमें क्यों एंट्री नहीं लेनी है। तो एक्सपायरी वाले दिन मैक्सिमम टाइम हम ऑप्शन के प्रीमियम के डेटा का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से हम एंट्री और एग्जिट काफ़ी आसानी से फाइंड आउट कर पाते हैं। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को एग्जाम्पल के साथ दिखाएंगे कैसे हमें एंट्री मिली, क्या लॉजिक था। जैसे बात करें हम यहाँ पे एंट्री की, तो जैसे ही हम लोगों का मार्केट ब्रेकआउट हुआ, तो अगर आप लोग देखेंगे जो बिग प्लेयर हैं जो कि ऑप्शन राइटर हैं, जब वो लोग ऑप्शन को राइट करेंगे तो उन लोगों को काफ़ी अधिक मार्जिन की आवश्यकता पड़ेगी। तो अपने मार्जिन को कम करने के लिए वो लोग आउट ऑफ द मनी के पुट ऑप्शन को बाय करना स्टार्ट कर देंगे। तो जैसे कि यहाँ पे अगर आप लोग देखें, जैसे ही हम लोग के यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, अगर आप लोग आउट ऑफ द मनी के पुट ऑप्शन के प्रीमियम को देखें तो वह इंक्रीज होना शुरू हो गया था। और ये एग्जाम्पल हम आप लोगों को आज के दिन वीडियो क्यों दिए हैं, क्योंकि अगर यह मार्केट अगर नीचे जाता तो कुछ लोगों की वहाँ पे क्वारी होती कि यहाँ पे आई भी इंक्रीज हुआ है, इसकी वजह से काल का प्रीमियम इंक्रीज हो गया है।
लेकिन अगर यहाँ पे जब हम लोगों के मार्केट का प्राइस जब ऊपर जाएगा तो वहाँ पे आई भी इंक्रीज होने का कोई चांस नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो एनालिसिस है ये परफेक्ट बैठेगा। तो जैसे ही bank nifty का प्राइस यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक किया, अगर आप लोग सैंतीस हज़ार के पुट के स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शन को प्रीमियम को अगर ऑब्जर्व किए होंगे तो वह इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया था, क्योंकि वह काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हो गया था। तो जैसे कि जो हम लोगों का ये कैंडल है, यह कैंडल जो ब्रेक की है यह है दस बज के पच्चीस मिनट की कैंडल। तो हम आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं कि फाइव मिनट का चार्ट हम ओपन किए हैं bank nifty का, और यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे हम bank nifty का सैंतीस हज़ार के पुट के स्ट्राइक प्राइस को ओपन किए हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग डेट है ये दस फरवरी का ये चार्ट है। और यहाँ पे अगर हम आप लोगों को दस बज के पच्चीस मिनट की कैंडल दिखाएं तो जो यह कैंडल है यहाँ पे इस कैंडल ये काफ़ी देखिए ग्रीन कैंडल बनी हुई है, जबकि जब अगर मार्केट जनरली जब हम लोग का ऊपर जाता है तो हम लोगों का जो पुट का प्राइस है वो नीचे आना चाहिए। लेकिन जो बिग प्लेयर हैं वो एटीएम के स्ट्राइक प्राइस को सेल करना स्टार्ट कर दिए थे और अपने मार्जिन को कम करने के लिए जो आउट ऑफ द मनी के स्ट्राइक प्राइस है वहाँ पे बाइंग स्टार्ट कर दिए। इसकी वजह से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे हम लोग के ऑप्शन का प्रीमियम इंक्रीज हो गया है। अगर आप लोग देखें जैसे ही हम लोगों के ये इंडेक्स का प्राइस दस बज के चालीस मिनट पर देखिए आप लोग ग्रीन कैंडल क्लोज की है, लेकिन अगर आप लोग पुट ऑप्शन के स्ट्राइक प्राइस को देखेंगे तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो जो हम लोगों का जो यह दस बज के चालीस मिनट की कैंडल है यह एक रेड कैंडल बन गई है। तो यहाँ पे हमें कंफर्म सिग्नल मिल गया था कि यहाँ पे जो बिग प्लेयर है अपनी पोजीशन को अब क्लोज करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो जैसे ही यहाँ पे हमें रेड कैंडल मिला हम अपने प्रॉफिट को तुरंत बुक कर लिए। तो यह जैसे ही ग्रीन कैंडल क्लोज हुआ, इस ग्रीन कैंडल को क्लोज होने के बाद जैसे ही हमें सिग्नल मिला कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गई है तो हम यहाँ पे तुरंत अपने प्रॉफिट को बुक कर लिए। तो काफ़ी अच्छा ट्रेड हमें मिला था। और फिर अगर आप लोगों को दिखाएं तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे जो हम लोगों का जो bank nifty का प्राइस है ये अपने डे हाई को ब्रेक किया था, लेकिन हम यहाँ पे ट्रेड में एंट्री नहीं किए। अगर आप लोग देखेंगे तो ये काफ़ी नीचे से बुल्स पावर लगा करके यहाँ पे लेकर के आए थे और फाइनली इस जो हम लोग का जो मॉर्निंग का जो एक रेजिस्टेंस था इसके ऊपर क्लोज दिए थे। लेकिन अगर आप लोग ऑप्शन के प्रीमियम को जा करके देखेंगे आउट ऑफ द मनी के स्ट्राइक प्राइस को, तो वहाँ पे आप लोगों को कोई भी इंक्रीज नहीं हुआ दिखेगा, बल्कि यहाँ पे हम लोगों का ऑप्शन का प्रीमियम डिक्रीज हुआ है। तो यह अगर आप लोगों को दिखाएं तो यह कैंडल दस बज के पाँच मिनट की कैंडल है। फिर हम आते हैं सैंतीस हज़ार के पुट के स्ट्राइक प्राइस पे। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो जो दस बज के पाँच मिनट की कैंडल है यह कैंडल काफ़ी बड़ी एक रेड कैंडल बनी है, यानी कि यहाँ पे कोई भी बाइंग नहीं हुई है। तो यहाँ पे इस वजह से हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड में एंट्री नहीं किए। और हाँ, आप लोग इस सेटअप का इस्तेमाल मैक्सिमम टाइम आप लोग केवल थर्सडे के दिन कर सकते हैं, एक्सपायरी वाले दिन।
अगर हम बात करें इस स्ट्रेटजी को हम लोग कब इस्तेमाल कर सकते हैं, तो अगर ऑप्शन का आई बी हाई है तो आप लोग केवल एक्सपायरी वाले दिन, थर्सडे के दिन ही आप लोग इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कीजिए। अगर ऑप्शन का आई बी अगर डिक्रीज हो जाता है तब आप लोग वेडनेसडे और थर्सडे दोनों दिन आप लोग अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे। और ये काफ़ी परफेक्ट सेटअप है और काफ़ी एक्यूरेट सिग्नल देता है। और कुछ लोगों की क्वारी होगी कि हम लोग अलग-अलग चार्ट में जा कर के नहीं देख सकते हैं, तो इस स्ट्रेटजी को आप लोग चाहें तो इसे आप लोग एक्सेल में ऑटोमेट कर सकते हैं। जैसे हम आप लोगों को रूल बता देते हैं, मान के चलिए कि आप लोगों को इंडेक्स का प्राइस अगर इंक्रीज हो रहा है तो वहाँ पे अगर पुट ऑप्शन का प्रीमियम डिक्रीज होना चाहिए, लेकिन अगर इंडेक्स का प्राइस अगर इंक्रीज हो रहा है और पुट ऑप्शन का प्रीमियम भी इंक्रीज हो रहा है आउट ऑफ द मनी का, तो वहाँ पे आप लोग समझिए कि जो भी ट्रेंड है वह कंटिन्यू हो सकता है। लेकिन आप लोग हमेशा प्राइस एक्शन को ध्यान में रख करके ही ट्रेड कीजिए, न कि अगर यहाँ पे कोई, जैसे कि अगर आप लोग देखें तो हम यहाँ पे एक लेवल मार्क कर लिए थे और यहाँ पे एक नीचे इस लेवल को हम मार्क कर लिए थे, तो अगर इस बीच में अगर हमें कहीं भी सिग्नल मिलेगा तो हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड में एंट्री नहीं करेंगे। हाँ, अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन होता और कॉल के आउट ऑफ द मनी का प्रीमियम इंक्रीज होता तो डेफिनेटली हम यहाँ पे ट्रेड क्रिएट कर पाते। ठीक उसी प्रकार अगर इंडेक्स का प्राइस नीचे जा रहा है और कॉल ऑप्शन के आउट ऑफ द मनी के प्रीमियम इंक्रीज हो रहा है तो वहाँ पे आप लोग अपने एक्सेल शीट में कंडीशन दे सकते हैं। तो जैसे ही यह कंडीशन फुलफिल हो तो वहाँ पे आप लोगों के एक्सेल शीट में ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाए, जिससे आप लोगों को डिसीजन लेने में आसानी हो। तो यह एक काफ़ी रिलायबल सेटअप है, इसकी मदद से आप लोग काफ़ी अच्छे से ट्रेड पिक कर पाएंगे। इस स्ट्रेटेजी के बारे में हम आप लोगों को पिछले वीडियो में डिस्कस किए थे, लेकिन काफ़ी लोगों की इच्छा थी कि इसे हम एग्जाम्पल के साथ दिखाएं, तो आज हमें परफेक्ट एग्जाम्पल मिला तो आप लोगों के साथ हम शेयर कर दिए हैं। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें। आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।